दोस्तों, इस वीडियो में सात ऐसे अपकमिंग टोकन के बारे में बताने वाला हूं जिसके लिक्विडिटी अनलॉक होने वाली है, वो भी फरवरी मंथ में। दोस्तों, मैं ये इसलिए बता रहा हूं क्योंकि दोस्तों देखा यही जाता है कि एक बड़ी मात्रा में जब टोकन अनलॉक्ड होते हैं तो कुछ टाइम के लिए मार्केट को मैनिपुलेट भी किया जा सकता है, क्योंकि बड़ी क्वांटिटी में टोकन अनलॉक हो रहा है। तो 10% से 50% तक वो डिपेंड करता है कि कैसा इंटेंशन है वो, क्योंकि कंट्रोल है डेवलपर्स के पास, जो टीम है जिसके पास एक्सेस है उस वॉलेट का जो अनलॉक होने वाला है। तो जब अनलॉक होगा तो 10 से 50% तक मार्केट को मैनिपुलेट किया जा सकता है। तो मैं इसलिए आपको बता रहा हूं ताकि अगर आपका भी इन्वेस्टमेंट उन सभी कॉइन में है तो डेट एक बार देख लो किस डेट में कौन से कॉइन अनलॉक हो रहे हैं, तो उस टाइम से पहले, उस डेट से पहले ही आप उस टोकन को सेल कर सकते हो। जैसे फिर से दोबारा टीम के थ्रू लॉक्ड किया जाएगा, जिसकी अपडेट उसी के ट्विटर अकाउंट पे आपको मिल जाएगा। तो जैसे ही फिर से दोबारा लॉक्ड होता है तो लॉक्ड होने के बाद फिर से दोबारा आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। तो सेफ्टी पर्पज से, ठीक है, सेफ्टी पर्पज से मैं आपको बता रहा हूँ, ऐसा नहीं कर रहा हूँ कि ये कॉइन भागने वाला है या कुछ करने वाला है, गलत करने वाला है, लेकिन मैनिपुलेट किया जा सकता है। तो आप रिस्क क्यों लोगे कि आपका पोर्टफोलियो 10 से 50% तक नीचे आ जाए अगर इन सभी कॉइन में इन्वेस्टमेंट है तो। रिस्क नहीं लो, फिर दोबारा इन्वेस्ट कर देंगे। जैसे ही लॉक्ड होगा, लॉक्ड का अपडेट आपको टेलीग्राम पे, टेलीग्राम पे भी, उसके ऑफिशियल टेलीग्राम एंड ट्विटर पे भी अपडेट कर दिया जाता है। तो फिर उसके बाद इन्वेस्ट करना। तो चलिए देखते हैं आखिर ये सात कॉइन कौन कौन सा है। साथ में दोस्तों वीडियो पसंद पड़े तो लाइक ठोकेंगे एंड चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और एक प्यारा सा छोटा सा कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों यहाँ स्क्रीन पे आपको दिख रहा है कि टॉप सेवंथ अपकमिंग टोकन जो अनलॉक होने वाला है फरवरी मंथ में, जिसमें से सबसे पहले है सैंड यानी द सैंड बॉक्स जो 46 रैंक है इसका कॉइन मार्केट कैप पे। आप देखोगे तो ये 14 फरवरी को इसके टोकन जो है अनलॉक होने वाले हैं, जो करीब 12.4% इसके टोटल सप्लाई का है, जिसकी वैल्यू 281 मिलियन डॉलर के करीब में है। तो जब इतनी बड़ी मात्रा में अगर टोकन अनलॉक हो और अगर चाहे इसका डेवलपर तो मार्केट को थोड़ी देर के लिए मैनिपुलेट किया जा सकता है, इसके प्राइस को डंप किया जा सकता है, और इसलिए ताकि वो खुद फिर से एक बड़ा प्रॉफिट बनाने का उनको मौका मिल जाए। तो आप अपने आप को सेफ जोन में रखने के लिए उस टाइम में चाहेंगे तो 14 फरवरी से पहले 13 फरवरी को अगर आपकी होल्डिंग है सैंड बॉक्स में तो सेल करो, जैसे ही फिर से लॉक्ड होगा दोबारा एंट्री कर लेना। चलिए अब बात करेंगे तो 15 फरवरी को बिट डाओ भी अनलॉक होने वाला है, जो टोटल सप्लाई का 2% जो है टोकन अनलॉक होने वाला है, जिसकी वैल्यू 105 मिलियन डॉलर के करीब में है। तो ये अनलॉक होने वाला है, तो अगर इसकी होल्डिंग है तो आप देख लो। एपिटॉस 12 फरवरी को दोस्तों अनलॉक होने वाली है और ये 0.45 0.45 परसेंट है टोटल सप्लाई का, जिसकी वैल्यू 76.3 मिलियन डॉलर के करीब में है। ठीक है, तो ये भी 12 फरवरी को ध्यान से देख लो। इसके बाद है एप कॉइन भी 17 फरवरी को अनलॉक्ड होने वाला है, जिसकी वैल्यू 0.73 परसेंट है और ये अमाउंट आप देखना 43.4 मिलियन डॉलर के करीब में है। एंड उसके बाद दोस्तों बात करेंगे फिफ्थ कॉइन, तो ये है रॉन यानी रॉनिन, जो 27 फरवरी को अनलॉक होगा, वो भी टोटल सप्लाई का 4.15 परसेंट के करीब में, जिसकी वैल्यू 434.8 मिलियन डॉलर के करीब में है और इतने अमाउंट का, इतने वैल्यू का टोकन अनलॉक होगा। तो ये है 27 फरवरी को। इसके बाद फिर से 14 ही फरवरी को होने वाला है डी वाई डी एक्स और इसकी वैल्यू 0.65 परसेंट है और इसका वैल्यू होगा 20.9 मिलियन डॉलर के करीब में। तो डी वाई डी एक्स भी देख लो। देखो जो भी अनलॉक हो रहा है वो फिर से दोबारा लॉक होगा, लेकिन ये डेट पे मैं ये कह रहा हूं आपको कि रिस्क लेने की जरूरत नहीं है फिर से, क्योंकि आप अपने आप को सेफ रखोगे, रखोगे तो वो ज्यादा अच्छा है। तो जैसे ही लॉक्ड दोबारा होता है फिर से आप इन्वेस्टमेंट कर दो, बढ़िया रहेगा। एंड नेक्स्ट कॉइन है गैल यानी गैलेक्सी, और ये 5 फरवरी को ऑलरेडी अनलॉक्ड हो चुका है। ठीक है, ये 5 फरवरी को ऑलरेडी अनलॉक्ड है, तो एक बार चेक कर लेना। हालांकि इसका तो डेट ही निकल चुका है, जिसकी वैल्यू अगर देखेंगे तो 3.81 परसेंट के करीब में अनलॉक हुआ, 19.2 परसेंट के करीब में इसकी वैल्यू है। ठीक है, तो ये मैं केवल आपको डेट बता देता हूं, जरूरी नहीं है कि इसकी प्राइस गिरे और मैनिपुलेट ही हो, लेकिन अगर करना चाहे तो हो सकता है, बस इसलिए मैं आपको बता रहा हूं। करना चाहेगा तो वो डिपेंड कर रहा है इसके टीम पे। तो मैं केवल आपको अपडेट कर रहा हूं कि अगर इन सभी कॉइन में इन्वेस्टमेंट है, हालांकि एक डेट निकल चुका है 5 फरवरी, बाकी अभी जो डेट बचा हुआ है उस पर आप कंसीडर कर सकते हो। चलिए धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।